हमारे चैनल अवस्ती वाइटेलिटी को सब्सक्राइब करें और हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बगल में दिये हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले नमस्कार मैम क्या हाल हैं हमके? बड़िया हम सार क्या नाम लिखते हैं आप? मैं श्रीमती बीपकोरी हूँ कहां से हैं आप? जबलपूर से हैं एज क्या लिखते हैं मैम? एज सर 38 है 38 आपको क्या प्रॉब्लम थी? जो आप जबलपूर से यहां फर्स्ट टाइम जब अपन मिले थे तब आप रायपूर आये थे मिलने के लिए जी क्या प्रोब्लम थी आपको नहीं बीमारी क्या थी लिगामेंट इंजुरी थी ओके ओके चलिए खड़े दिंग कुपाती थी सर पांच मिनिट ली कॉंफिडेंस नहीं रहता था चलने में सीडी अगरे चड़ना उतरना पॉसिबली नहीं था तो सर ये सारी प्रोब्लम्स ठीक है जिसे अभी अपन मिले थे साथवे महीने में 2019 में फिर बीस निकल गया लोगडाउन था आप मिलनी पाए अभी अप मिलें जन्वरी में है ना तो अभी ये थोड़ा समझाएंगे कि इतने समय में मैं कितने बार राइपूर बुलाया आपको पहले यहां आने के पहले आपने क्या क्या ट्रीटमेंट लिये थे इसके लिए यहां आने के पहले मैडिसन तो लिए थी लेकिन डॉक्टर में सीथे सर्जरी ही बोली थी ठीक है तो फिर वो तो मैं करवाना ही नहीं चाहा रही थी फिर मुझे आपके बारे में पता चले यूट्यूब अगर में देखके तो फिर मैंने इधर पे आई आई आपसे बिलने अब ही जैसे नॉर्मल रूटीन होता है किसी एक फीमेल पेशेंट का जैसे घरेलू काम है ना सीडी चड़ना उतरना घर में अंदर बहर कमरों में करना किचन में काम करना खड़े रहना थोड़ी देर यह सब कर लेते हैं जी सर्य सब मैं कर लेती हैं और आप वर्किंग में किया वर्किंग हैं आपकी तो फिल्ड वर्क होता है तो फील्ड वर्क अराम से कर लेते हैं शेड़ी चड़ना उतरना इस टाइप का जो भी फिल्ड वर्क में होता है पूरी भागदौर हो जाती है बहुत बढ़िया यह बताएं दवा के दौरान या दवा भी कुछ वम्हें हो भी गए खतम हुए आपकी और ठंड भी निकल गई इस साल की है अब एक चीज लास्ट बता दीजे आपका रायपूर में ट्रीटमेंट हुआ कहा था जी सर अबस्ती क्लिक है हां एमें जी स्टोर शॉपिंग सेंटर है यहां पे रायपूर में इसलिए थेंक्यू